हेलो स्टूडेंट्स, <clears throat> तो बेटा हम बात कर रहे थे फंक्शंस पे और लास्ट लेक्चर पे हमने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किए थे, ठीक है ना, कि sine inverse x, cos inverse x वगैरह वगैरह के डोमेन्स क्या हैं और उनके रेंज क्या हैं, ठीक है ना, उनके रेंज क्या हैं, ठीक है। चलो आज बेटे हम बात करें एक फंक्शन आपने एलेवेंथ में हमने बहुत डिटेल में पढ़ा था, ठीक है ना। तो ये वीडियो, ये लेक्चर उन बच्चों के लिए जिन्होंने बाई चांस एलेवेंथ में मक्कारी कर गए थे, ठीक है ना, तो बेटा उनके लिए, ठीक है, एक बार हम रिवाइज कर रहे हैं और नाम है लॉगरिथमिक फंक्शन, ठीक है। तो राइट डाउन, लिखो बेटा लॉगरिथमिक फंक्शन यानी लॉग, ठीक है। और लॉग के बारे में बहुत सारी कहानी आपने पढ़ा हुआ है, इसकी डेफिनेशन वगैरह वगैरह, ठीक है ना, इसके बेसिक रूल्स लॉग के हमने सब पढ़ा हुआ है। पर्टिकुलरली हम इस लेक्चर में बात करेंगे लॉगरिथमिक फंक्शन की। आपसे कहा जाए let f of x is equal to this is log x base a, इसको क्या पढ़ते हो कि x का लॉग बेस ए पर। और बेटे लॉग ये होता क्या है, ये सारी कहानी आपको पता है, ठीक है ना। यानी f x is equal to log x base a. आपने कहा था टू डिफाइन दिस फंक्शन, ठीक है बेटा, टू डिफाइन दिस फंक्शन, ठीक है ना, x must be greater than 0, a must be greater than 0 and a is not equal to 1। यानी ये आपको बेटा पहले से ही पता है। यानी log x base a को डिफाइन होने के लिए x को पॉजिटिव होना पड़ेगा, a को पॉजिटिव होना पड़ेगा और a not equal to 1, ठीक है ना। यानी बेटा अगर किसी क्वेश्चन में कहीं भी log x base a मिलेगा तो आपको पहली, सबसे पहले इन तीनों बातों को कंफर्म कर लेना है। यानी जिस नंबर का लॉग हम डिफाइन कर रहे हैं क्या वो पॉजिटिव है कि नहीं, जिस बेस पे हम लॉग डिफाइन कर रहे हैं वो बेटा पॉजिटिव है कि नहीं और वन के बराबर है कि नहीं, यानी नेगेटिव नंबर्स का लॉग डिफाइंड नहीं है, नेगेटिव बेस पे लॉग डिफाइंड नहीं है और बेस वन पे लॉग डिफाइंड नहीं। अब आपसे कहा जाए कि अगर बेटा लॉग मान लो नंबर लो माइनस फाइव बेस टू, तो आप कहोगे ये नॉट डिफाइंड है, दिस इज नॉट डिफाइंड। फिर बेटे कहा जाए अगर हम नंबर पॉजिटिव लें लॉग फाइव बेस माइनस टू, आप क्या कहोगे, नॉट डिफाइंड। आपसे कहा जाए अगर हम लॉग मान लो ट्वेंटी लें और बेस वन लें तो आप कहोगे ये होगा नॉट डिफाइंड। यानी लॉग एक्स बेस ए को डिफाइन होने के लिए बेटा एक्स पॉजिटिव होगा, ए पॉजिटिव होगा और a is not equal to one होगा। यानी नेगेटिव नंबर्स का लॉग डिफाइंड नहीं है बेटे, जीरो का भी लॉग डिफाइंड नहीं है, यानी लॉग जीरो किसी बेस पर आप कहोगे नॉट डिफाइंड। पहली शर्त बेटा, यानी log x base a define तभी होगा जब x लाई करेगा माइनस वन और सॉरी जब x वन से क्या होगा, बड़ा होगा, सॉरी x क्या होगा बेटा, पॉजिटिव होगा, यानी x पॉजिटिव a पॉजिटिव और a is not equal to one. यानी मैं बार बार बेटे कह रहा हूँ क्योंकि हम्म, मतलब सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट बच्चे बेटा इसका ध्यान नहीं देते और क्वेश्चन हो जाता है गलत। यानी x मस्ट बी पॉजिटिव, समझ गए, जिस नंबर का लॉग लिखना है वो बेटा पॉजिटिव हो, जिस बेस पे लॉग लिखना हो पॉजिटिव हो और बेस वन के इक्वल ना हो। अब बेटा बेस पॉजिटिव तो है but not equal to one है, यानी बेस को हम दो कैटेगरी में कैटेगराइज करेंगे। पहली कैटेगरी जीरो से वन, दूसरी वन से बड़ा। अब देखिए यहाँ भी बेटा अगर बेस जीरो वन के बीच होगा तो लॉग की कहानी कुछ और होगी, और अगर बेस वन से बड़ा होगा तो बेटे लॉग की कहानी कुछ और होगी। यानी दोनों केसेस में लॉग अपना नेचर, अपना करेक्टर, अपना बिहेवियर सबका क्या करता है, चेंज करता है। आई बात समझ में? यानी अगर बेस वन से बड़ा होगा तो लॉग की कहानी कुछ और होगी, अगर बेस जीरो वन के बीच होगा लॉग की कहानी कुछ और होगी, ठीक है ना। यानी बेटे तो सबसे पहली बात, अगर हम लॉग एक्स बेस ए के बेटे ग्राफ की बात करें तो एक्स पॉजिटिव है, तो बेटा एक्स पॉजिटिव कहाँ कहाँ होता है, ये होता है फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में, यानी इसका ग्राफ कहाँ आएगा, फर्स्ट या फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा।
सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट में बेटा इसका ग्राफ एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि सेकंड और थर्ड में x क्या होता है, नेगेटिव। और बेस देखो हमें बेटा दो कंडीशन लेनी पड़ेगी। पहली कंडीशन जब बेस ए वन से बड़ा होगा और दूसरी कंडीशन जब बेस ए जीरो और वन के बीच में होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ा जाए। देखो हम बेटा कहें, पहली बात आपसे कहा जाए बेटे कि अगर ए वन से क्या हो, बड़ा हो, ठीक है ना, मान लो बेटा ए वन से बड़ा है, यानी हम आपसे कहें कि बेस वन से बड़ा है, ठीक है ना, यानी दिस इज, देखो बेटा base a is greater than one. और दूसरा केस हम लें कि जब यानी if zero less than a less than one, यानी बेस जीरो और वन के बीच में है, ठीक है। देखो बेटे पहले केस में लॉग एक्स बेस ए का ग्राफ यानी एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, ये जीरो, और बेटा जब बेस जीरो वन के बीच है तो इसका ग्राफ यानी ये ओरिजिन हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ठीक है बेटा। अब देखो आपसे कहें हम जब बेस जीरो वन के बीच है बेटा ये ग्राफ है लॉग एक्स बेस ए का, यहाँ बेटा आपको टच नहीं करना है। आपको पता है अगर आप इस ग्राफ को वाई एक्सिस पे टच कर दोगे तो यहाँ फंक्शन डिफाइंड हो जाएगा। आपको पता है ना कि किसी पॉइंट पर अगर हमें फंक्शन को चेक करना है कि डिफाइंड है कि नहीं, तो आप क्या करते हो, आप वाई एक्सिस के पैरेलल, ठीक है ना, उस पॉइंट से पास होने वाली एक लाइन ड्रा करते हो। अगर वो लाइन ग्राफ को टच करे या कट करे तो आप कहोगे फंक्शन क्या है, डिफाइंड है, और नहीं करे तो डिफाइंड नहीं है। यानी यहाँ बेटा ये टच आपको नहीं करना। फिर आपसे कहा जाए अगर हम कहें कि बेस जीरो वन के बीच है बेटे, उस केस में इसका ग्राफ बेटा ऐसे है, ये हो जाएगा वन, ठीक है ना, ओके। अब देखिए बेटे पहली बात, अगर बेस वन से बड़ा है तो कहानी कुछ और है, और अगर बेटा बेस वन से छोटा है तो आपने कहा कहानी कुछ और है। यहाँ देखो किसी ग्राफ का जो पोर्शन एक्स एक्सिस के ऊपर होता है वहाँ वैल्यूज पॉजिटिव होती हैं, और जो पोर्शन एक्स एक्सिस के नीचे होता है वहाँ वैल्यूज नेगेटिव होती हैं।
यानी बेटा जब x हम देखिए इस केस में, किस केस में, जब a one से बड़ा है, और आपसे कहा जाए बेटा पहली बात, अगर x बिलोंग्स टू बेटा जीरो टू वन, अगर x जीरो वन के बीच है बेटे, इसका मतलब that is log x base a। देखो अगर x जीरो वन के बीच है तो बेटा उसका कौन सा पोर्शन है, ये बेटा ग्राफ का आपने कहा ये पोर्शन है, देख लो आप, और ये portion minus infinity zero y axis पे है, यानी इसका रेंज हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी टू ज़ीरो, इसका रेंज हो गया माइनस इन्फिनिटी टू ज़ीरो पहले केस में बेटे। और देखो जब x, जब x वन से बड़ा है बेटा, दूसरे केस में आपसे कहा जाए अगर x वन से बेटा बड़ा है तो आप कहोगे कि this is log x base a belongs to, देखो बेटा जीरो टू इन्फिनिटी, देख लो आप, अगर x वन से बड़ा है तो ग्राफ बेटा जीरो के ऊपर है, ठीक है ना, यही है बेसिक प्रॉपर्टी। अब यहाँ देखो बेटा, यहाँ पे क्या है, जब बेस जीरो वन के बीच है, ठीक है ना, और x belongs to zero to one, यहाँ बेटे कहानी उल्टा है, जब x जीरो वन के बीच है, देखो बेटे जब x जीरो वन के बीच है तो ग्राफ x एक्सिस के ऊपर है, यानी आप कहोगे बेटा इसका, देखो ध्यान दो बेटा, इसका मतलब आपसे कहा जाए log x base a belongs to बेटा जीरो टू इनफाइनाइट, समझ गए, बोलो बेटा। और दूसरी बात, अगर x वन से बड़ा है बेटे, इसका मतलब log x base a belongs to minus infinity to zero. तो बेटा आपने देखा दोनों केसेस में प्रॉपर्टी अलग-अलग हैं, एक केस में जहां पॉजिटिव है, दूसरे केस में वहां नेगेटिव है। यानी किसी भी क्वेश्चन को करते समय अगर बेस वेरिएबल है, अगर बेस वेरिएबल है तो बेटे हमें दो बातों का ध्यान देना होगा। और देखो बेटा, हमने एलेवेंथ में इस चैप्टर को बहुत डिटेल में पढ़ा था, दस लेक्चर हैं एलेवेंथ के, और यहाँ आपको एक लेक्चर में मैं इसको कंक्लूड करूँगा। तो जिसको ज़्यादा अच्छा करना है, देखो जिसने एलेवेंथ में लेक्चर देखा उसको बेटे न देखे तब भी चलेगा, जिनने नहीं देखा ये उनके लिए है।
तो अगर आप चाहो तो बेटा वो एलेवेंथ के दस लेक्चर भी देख सकते हो। कैसे देखोगे भाई, जब पहले नहीं देखा तब क्या देखोगे? बहरहाल इसको देख सकते हो ना, इससे समझने की आप कोशिश करो, ठीक है, ओके। चलो, ये था बेटा लॉग एक्स बेस ए, ठीक है ना। यानी एक बार फिर रिवाइज करूं मैं कि लॉग एक्स बेस ए बेटा डिफाइंड तभी होता है जब एक्स पॉजिटिव हो, यानी निगेटिव नंबर्स का लॉग डिफाइंड नहीं है, निगेटिव बेस पे लॉग डिफाइंड नहीं है, बेस वन पे लॉग डिफाइंड नहीं है, वगैरह वगैरह। यानी हमें इन चीज़ों से बेटा बचना होगा। आई बात समझ में? अब देखिए आपसे कहा जाए नोट, देखो बेटा note one, if log x base a is equal to p, ये आपसे कहा जाए बेटा log x base a is equal to p implies x is equal to a raised to the power p, ठीक है ना। अगर log x base a is equal to p है तो x is equal to a raised to the power p। जैसे बेटा फॉर एग्जाम्पल हम आपसे कहें कि अगर log x base two is equal to five है तो आप क्या कहोगे, x is equal to two raise to the power five, that is बेटा आपसे कहा जाए तो थर्टी टू, ठीक है ना। यानी अगर log x base a five है तो x is equal to कितना हुआ थर्टी टू। ये एग्जाम्पल वन हो गया। टू की बात बेटे मान लो ऐसा लिखा है log x base one upon two, अगर ये फाइव है तो आप क्या कहोगे, x is equal to one upon two raise to the power five, यानी कितना वन अपॉन थर्टी टू, ठीक है, समझ गए बेटा। यानी ये एक बेसिक प्रॉपर्टी है कि अगर log x base a is equal to p हो, बेटे आपने कहा x is equal to a raise to the power p, खत्म हो गई बात। यानी बेटा अगर log x base a is equal to p है तो आपने कहा x is, is equal to a the power p, ठीक है। यानी अगर इक्वलिटी है तो बेटे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। अब हम बात करें इनइक्वलिटी की, देखो नोट टू लिखो बेटा इतना आप देखिए, वो आपसे कहा जाए बेटा दूसरा नोट, हम आपसे कहें मान लो कहीं log x base a is greater than p है। अब दे बेटा अगर ये ग्रेटर देन p है तो इसका मतलब देखो ये होगा x is greater than a की पावर p अगर a वन से बड़ा है, यानी अगर a वन से बड़ा होगा तो इनइक्वलिटी बेटा रिवर्स नहीं हो रही है। और यहाँ आप क्या कहोगे, x is less than a raise the power p, ठीक है बेटा, अगर a लाई करेगा जीरो और वन के बीच, x is less than, यानी बेटा अगर बेस वन से बड़ा है तो यहाँ इनइक्वलिटी रिवर्स नहीं हुई, यानी ये ग्रेटर है तो यहाँ ग्रेटर रहा, और जब बेस जीरो वन के बीच है तो ग्रेटर का लेस हो गया। यानी ये भी बेटे बहुत सावधानी बरतनी है कि अगर इनइक्वलिटी आ गई लॉग में और बेस वन से बड़ा है तो इनइक्वलिटी को आपको रिवर्स नहीं करना है, चेंज नहीं करना है। लेकिन अगर जब बेस जीरो वन के बीच होगा तो हमें इनइक्वलिटी रिवर्स करनी पड़ेगी। उसका रीजन है जब बेस वन से बड़ा है तो लॉग इंक्रीज करता है और जब बेस जीरो वन के बीच है तो लॉग डिक्रीज करता है, तो इनइक्वलिटी क्या होगी, रिवर्स होगी। खैर अब बेटे मान लो, ध्यान दो आप, यहाँ पे ऐसा हो, हम आपसे कहें कि ये लेस देन होता, अगर यहाँ लेस होता तो यहाँ लेस होता, यहाँ क्या होता, ग्रेटर हो जाता। यानी जब बेस वन से बड़ा है तो लेस का लेस, यहाँ लेस का ग्रेटर, और जब बेस बेटा जीरो वन के छोटा है तो आपने कहा बेटा ले, यहाँ लेस का ग्रेटर। यानी जब बेस वन से बड़ा है तो इनइक्वलिटी रिमेन सेम, और जब बेस जीरो वन के बीच है बेटे लेस का क्या हुआ, यहाँ ग्रेटर हो गया। ठीक है ना, आई बात समझ में। अब जैसे कुछ हम छोटे-छोटे बेटा सवाल लिखें, आपसे कहा जाए एग्जाम्पल, देखिए फॉर एग्जाम्पल वन, हम आपसे कहें अगर लॉग एक्स बेस फाइव, आपसे कहा जाए बेटा log x base five is greater than two, तो इसका मतलब आप क्या कहोगे, that is x is greater than five की पावर टू, यानी क्या होगा बेटा जवाब, x is greater than twenty five, यानी बेटा x belongs to twenty five to infinite, x belongs to twenty five to infinite बेटा, आई बात समझ में। और अगर हम बात करें बेटे सेकंड क्वेश्चन की, मान लो आप देखो बेटा, अब यहाँ अगर ग्रेटर होता तो क्लोज हो जाता, अगर ये होता log x base five is greater और equal to, sorry greater और इक्वल टू, तो यहाँ क्या बेटे क्लोज इंटरवल आ जाता, यहाँ क्लोज्ड इंटरवल आ जाता। अब आपसे कहा जाए कि मान लो बेटे हम आपसे कहें लॉग एक्स और बेस है one upon five is greater than two. अब देखो यहाँ बेस वन से क्या बेटा छोटा है, ठीक है ना, तो इनइक्वलिटी क्या होगी, रिवर्स हो जाएगी, यानी x बड़ा हो जाएगा, नहीं ग्रेटर का बेटे लेस, यानी आपसे कहा जाए इस केस में ध्यान दो, देखो x is less than one upon five की पावर टू, दैट इज बेटा x is less than one upon twenty five. तो अब इसको इंटरवल्स के फॉर्म में क्या लिखोगे, देखो x वन अपॉन फाइव से छोटा है, देखो बेटा यहाँ है one upon twenty five, x इससे छोटा है, लेकिन बेटा जीरो से छोटा तो होगा नहीं ना, अगर x निगेटिव होगा तो ये डिफाइन नहीं होगा, तो आप ऐसा आंसर नहीं लिखोगे कि x belongs to minus infinity to one upon twenty five, ये बेटा गलत होगा। यानी आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे x belongs to zero to one upon बेटा बोलो ट्वेंटी फाइव, समझ गए, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। बोल बेटा, क्योंकि जब देखो वन, देखिए x is less than one upon twenty five ठीक है, लेकिन बेटा x नेगेटिव तो नहीं होगा ना, तो जब x नेगेटिव होगा तो लॉग डिफाइन नहीं होगा। आपने कहा this is zero to one upon twenty five, ठीक है ना, zero to one upon twenty five, ठीक बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी, ठीक है, चलो आगे बढ़ा जाए। यानी बेटे जब कभी लॉग की इनइक्वलिटी आएगी तो बेटा आपको ध्यान देना, ठीक है ना, यानी बेस क्या है, वन से बड़ा है या बेटे कहा जाए जीरो वन के बीच है, उसके अकॉर्डिंग इनइक्वलिटी को आप रिवर्स करोगे या सेम करोगे, ठीक है, आई बात समझ में। और बेटा ये नई बात नहीं है, ये सारी बातें हम एलेवेंथ में बेटा बहुत डिटेल से कर चुके हैं, ठीक है। अब देखिए नोट थ्री, नोट थ्री आपसे कहा जाए लॉग ऑफ एक्स, हम आपसे कहें बेटा देखिए log of x base a is equal to अगर है दे बेटा log of y base a, तो इसका मतलब ये होता है x is equal to y, यानी अगर log x base a is equal to log y base a, बेटे इसका मतलब x is equal to y। समझ गए बेटा? ठीक है। अच्छा फिर बेटा नोट फोर आपसे कहा जाए, नोट फोर हम आपसे कहें अगर log x base a, देखो log x base a is greater than log y, देखो बेटा is greater than log y base a, तो बेटे इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है x y से बड़ा होगा अगर a वन से बड़ा होगा, और बेटा x y से छोटा होगा अगर a जीरो और वन के बीच होगा। समझ गए बेटा? Log x base a is greater than log y base a, यानी जब बेस वन से बड़ा है तो बेटा x ग्रेटर देन y है, और जब बेस जीरो वन के बीच है तो x लेस देन y है। ठीक है ना। अब देखो यहीं पे बेटा अगर हम ऐसा कहें, मान लो यहाँ लेस है तो यहाँ लेस रहेगा, यहाँ बेटा ग्रेटर हो जाएगा, यानी जब बेस बेटा वही कॉन्सेप्ट कि जीरो और वन के बीच होगा तो यहाँ इनइक्वलिटी रिवर्स हो जा रही है, और जब बेस वन से बड़ा होगा तो बेटे यहाँ पे आपने कहा कि इनइक्वलिटी क्या हो रही है, बोलो रिवर्स नहीं हो रही है। देखो जब बेस वन से बड़ा है तो ग्रेटर का ग्रेटर, लेस का बेटे लेस, ठीक है ना, और जब बेस जीरो वन के बीच है तो ग्रेटर का लेस और लेस का ग्रेटर। ठीक है, कोई दिक्कत बेटा? चलो अब बेटे हम कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चंस की बात करें, ठीक है ना। राइट डाउन, एक सवाल है। अच्छा फिर बेटा जो बेस टेन पे लॉग होता है उसको क्या आप कॉमन लॉगरिथम कहते हो, और बेस ई को आप नेचुरल लॉगरिथम कहते हो, ठीक है ना। ये सब आपने बेटा एलेवेंथ में डिटेल में किया है, मैं सिर्फ इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि आपको थोड़ा ये रिवाइज हो जाए, चीज़ें आपके दिमाग में आ जाएं, ठीक है ना। चलो अब देखो बेटे, आपसे कहा जाए एक छोटा सा question, find the, find the domain and बेटा range of f x is equal to, हम आपसे कहें log base e of x square minus four. अब देख बेटे, यहाँ पे बेस ई है और ई की वैल्यू 2.77 अप्रॉक्सीमेट, यानी पॉजिटिव है, वन से बड़ा है, कोई दिक्कत नहीं। यानी अब अगर इस फंक्शन को देख बेटे, डोमेन की बात करें हम, इसका डोमेन हुआ, देखिए इसको आप लिख सकते हो this is log x base e, और इसको डिफाइन होने के लिए x मस्ट बी पॉजिटिव। बेटे इसका मतलब x square minus four is greater than zero, यानी x square minus four is greater than zero. यानी बेटा क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा this is x plus two into x minus two is greater than zero. यानी बेटा ये हुआ माइनस टू, ये हुआ टू, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। यानी आप क्या कहोगे, इसका मतलब domain of the function is minus infinity to minus two union बेटा two to infinite, minus infinity to minus two union बेटे कहा जाए टू टू इनफाइनाइट। ये हो गया बेटे इस फंक्शन का डोमेन, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू यूनियन बेटा हम आपसे कहें टू टू इनफाइनाइट, ठीक है ना। बोल बेटे, अब हम इसके रेंज की बात करें, ठीक है। और बेटा रेंज के लिए थोड़ा दिमाग लगाओगे ना तो अच्छा रहेगा। देखिए यानी अब ये सवाल पे आपको बहुत सारे बेटे कॉन्सेप्ट्स पता चलेंगे, ठीक है ना। चलो इतना लिख लिया आपने। यानी इस फंक्शन क्या था हमारा, f x is equal to log of x square minus four base e, इसका डोमेन है माइनस इन्फिनिटी से minus two union two to infinite, ठीक है बेटा, यूनियन टू टू इनफाइनाइट इस फंक्शन का बेटा डोमेन है, ठीक है ना। इस फंक्शन का क्या है, डोमेन है। अब हम इसके बेटे रेंज की बात करें, देखो ध्यान दो बेटा, फॉर रेंज बेटे समझना, यानी आपसे कहा जाए हम इसके रेंज की बात करते हैं, ठीक है ना, हम इसके बेटा रेंज की बात करें तो एफ एक्स हमारा है f x is equal to Log of log of x square minus four base c. देख बेटा, यानी ध्यान दो, हम थोड़ी देर के लिए ऐसा लिख लें लॉग ऑफ जी एक्स, यानी हमने क्या मान लिया बेटा, हमने कहा कि g x is equal to x square minus four. अभी बताओ भी एक्स तो देखिए, अब बेटा देखिए ये हमारा पैराबोला बनेगा। अब एलेवेंथ की मैथ्स बेटे काम आएगी, एक्स स्क्वायर माइनस फोर, यानी पैराबोला क्या बना, ये बना x square is equal to y plus four, इसका वर्टेक्स होगा जीरो कॉमा माइनस फोर और ये एक्स एक्सिस को टू और माइनस टू पे कट करेगा। यानी बेटे अगर हम देखें ध्यान से तो इसका जो ग्राफ आएगा, देखो ये जीरो है, देखो यहाँ हमने कहा ये बेटा टू है और यहाँ हमने कहा ये माइनस टू है बेटे ऐसे, तो इसका जो ग्राफ आया कुछ ऐसे आया, ये पॉइंट हो गया जीरो कॉमा माइनस फोर। देखिए लेकिन देखो बेटा जो हमारा डोमेन है वो क्या था, टू से बड़ा और माइनस टू से छोटा, यानी इसका जो ग्राफ बेटा माइनस टू और टू के बीच है ना, वो तो किसी काम का नहीं है। देखो ये तो पूरा हट गया भाई, चलो रे देखो बेटे फिर कर देता है। देखिए यानी अब आपसे कहा जाए बेटा कि ये ग्राफ हमारा किसी काम का नहीं है, यानी इसको आप हटा दो। यानी देखिए एक्स स्क्वायर माइनस फोर कब, जब एक्स टू से बड़ा हो या माइनस टू से छोटा हो, यानी एक्स स्क्वायर माइनस फोर का वो पोर्शन जो माइनस टू और टू के बीच है वो बेटे हमारे काम का ही नहीं है, वहां तो फंक्शन हमारा log of that number define, क्योंकि लॉग क्या है उसका नंबर क्या निगेटिव है। यानी अब हमारा बेटा जो <clears throat> फंक्शन का बेटे ग्राफ है वो आपने कहा sorry x square minus four का ग्राफ यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारे बेटे काम का है। और देखिए जब x टू से बड़ा है या माइनस टू से छोटा है तो बेटे एक्स स्क्वायर माइनस फोर क्या है, जीरो से इनफाइनाइट है। समझो बेटा बात को, अब थोड़ी चीजें कॉम्प्लिकेटेड हो रही, यानी जब x टू से बड़ा या माइनस टू से छोटा होगा तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर क्या बेटा वो जीरो टू इनफाइनाइट है, जीरो टू इनफाइनाइट है। <coughs> यानी ये क्या बनेगा, ये बनेगा log Of x square minus four का मतलब बेटा यहाँ क्या आएगा, ये यहाँ आ जाएगा लॉग ऑफ, देखो बेटा जीरो टू इनफाइनाइट। अच्छा जीरो नहीं क्योंकि टू पे ओपन है, देखो डोमेन में क्या था टू और माइनस टू पे ओपन था, तो यहाँ क्या आ गया ओपन आ गया। और बेटा जब नंबर जीरो से इन्फिनिटी होता है तो उसका log minus infinity to infinity होता है। एक बार मैं वो ग्राफ ड्रॉ करके दिखा देता हूँ आपको, देखिए कैसे आपसे कहा जाए। देख बेटा ये ग्राफ है लॉग एक्स बेस ई का, जब x जीरो से इनफाइनाइट है, यानी बेटा जब x की वैल्यू है जीरो से कहाँ तक बोलो इनफाइनाइट तक, तो लॉग हमारा बेटे क्या है माइनस इन्फिनिटी से कहाँ है बोलो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक। तो बेटे इस फंक्शन का रेंज हो गया माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी। देखो बेटा, और ये अब पूरा काम बेटे किसका है, ये पूरा काम एलेवेंथ का है। आपने पैराबोला क्वाड्रेटिक सब कहाँ पढ़ा एलेवेंथ में, और मैंने कहा था कि JEE लेवल पे पढ़ना है कैलकुलस, तो एलेवेंथ की Maths बहुत अच्छे से आनी चाहिए। आप देख रहे हो बेटा कोई नई बात है इसमें, वही लाग वही क्वाड्रेटिक कैसे क्या कर रहे हैं हम, ठीक है ना। खैर चलिए अब बेटे एक और क्वेश्चन लिखिए आप, फाइंड द राइट डाउन। पहले इतना आप कंफर्म कर लो कि इस फंक्शन का डोमेन बेटे क्या आया था, डोमेन आया था माइनस इन्फिनिटी से minus two union two to infinite, और इसका बेटा रेंज आया था minus infinity to infinity. Domain आया था minus infinity to minus two union two to infinite, और रेंज है बेटा माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, ठीक है ना। इसका रेंज है माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, ठीक है। चलो अब देखो बेटे हम एक और क्वेश्चन की बात करें, राइट डाउन क्वेश्चन है बेटा, find the domain, find the domain and range of the function, find the domain and range of the function fx is equal to, देखो log of बेटा साइन एक्स और बेस ई, ठीक है। देखो अब फटाफट अगर हम इस फंक्शन के डोमेन की बात करें तो आप कहोगे इसको डिफाइन होने के लिए साइन एक्स को पॉजिटिव होना पड़ेगा, और जब साइन एक्स पॉजिटिव होता है तो एक्स होता है फर्स्ट या सेकेंड क्वाड्रेंट में, यानी आप कहोगे एक्स बिलोंग्स टू बेटा जीरो टू पाई। अब कह दो आप ये सवाल तो ट्रिग्नोमेट्री का है, हाँ ठीक है ना भाई। देखो हमने क्या लिया, लॉग एक्स बेस ए, और ये डिफाइन कब होता है, जब एक्स पॉजिटिव होता है, यानी लॉग ऑफ साइन एक्स ये डिफाइन कब होगा, जब साइन एक्स पॉजिटिव होगा, और जब साइन एक्स पॉजिटिव होता है तो एक्स लाई करता है जीरो टू पाई। अब बेटा ये तो एक इंटरवल हुआ, अगर हम जनरल बात करें तो आप टू एन पाई ऐड कर दो, टू एन पाई से two n pi plus pi, क्योंकि जीरो से टू पाई, फिर टू पाई से फोर पाई, फोर पाई सिक्स पाई, हर, हर इंटरवल में एक एक इंटरवल आएगा। जीरो से पाई, टू पाई से थ्री पाई, फोर पाई से फाइव पाई, वो सारे यहाँ क्या हैं, इंक्लूडेड हैं। अब हम बेटा इसके रेंज की बात करें, देखिए हमने कहा बेटा ये ग्राफ है साइन एक्स का, यानी ये जीरो हो गया, और ये बेटा पाई बाई टू हो गया, और ये बेटा पाई हो गया। ये बताओ जब x लाई कर रहा है जीरो से पाई के बीच तो साइन एक्स का बेटा कौन सा पोर्शन है, साइन एक्स का ये पोर्शन है, साइन एक्स का पोर्शन ये है, और ये पोर्शन y एक्सिस पे कहाँ बेटा जीरो से वन तक है, देख लो आप। यानी अगर हम इसके रेंज की बात करें तो रेंज में देखो बेटा एफ एक्स क्या है, एफ एक्स हमारा है लॉग ऑफ साइन एक्स का मतलब लॉग ऑफ, देखो अगर x, देखो साइन एक्स जीरो से पाई है, तो अगर x जीरो से पाई है तो बेटा साइन एक्स लाई कर रहा है जीरो टू बेटे वन पे क्लोज आ जाएगा, क्योंकि पाई बाई टू वैल्यू वन हो जाएगी। और जीरो से वन का लॉग अगर बेस ई है तो बेटा नेगेटिव होता है, यानी इसका रेंज आ गया माइनस इन्फिनिटी टू जीरो। ठीक है बेटा, जीरो पे क्लोज क्योंकि वन पे क्लोज है, समझ गया ना भाई। अगर हम चाहें तो बेटा इसका भी ग्राफ बना देता हूँ मैं, अगर बेस वन से बड़ा है तो ये लॉग एक्स बेस वन का एक ग्राफ है, और जब नंबर जीरो से वन है तो लॉग का बेटा ये पोर्शन है और ये पोर्शन है माइनस इन्फिनिटी टू जीरो, यानी इस फंक्शन का रेंज हो गया माइनस इन्फिनिटी टू बेटा कहा जाए जीरो। ठीक है ना, इस फंक्शन का बेटा डोमेन है माइनस इन्फिनिटी टू ज़ीरो, समझ गए। और फिर बेटे हमने एक फंक्शन पढ़ा था एलेवेंथ में ही, एक्सपोनेंशियल फंक्शन। फटाफट हम उसको भी देख, देख बेटे इस पर क्वेश्चन बहुत मिलेंगे अभी, ठीक है ना, अभी तो इतने सवाल मिलेंगे लॉग पे, बस आपको बेसिक देख। या बेटा लास्ट ईयर हमने लॉग के बहुत सारे क्वेश्चंस सॉल्व किए थे, ठीक है ना, अगर एक बार उसको आप कर लोगे ना तो यहाँ दिक्कत आपको नहीं आएगी। चलिए ये बेटे मैं पढ़ाई इसलिए रहा हूँ, फिर वही बात कि जिसने एलेवेंथ में मक्कारी की है उसको एक बार सुधरने का मौका दे रहा हूँ, नहीं सुधरोगे कोई बात नहीं, चलो ध्यान दो आप। लिखो बेटा exponential function, exponential function, exponential function यानी y is equal to f x, दे बेटा y is equal to f x is equal to a raise the power x, ठीक है ना। अब इसको डिफाइन होने के लिए a positive and a is not equal to one. तो बेटे यहाँ भी दो केसेस होंगे। पहला केस, अगर a वन से बेटा बड़ा है तो इसका ग्राफ क्या आता है, देखो आप बेटे उस केस में जब a वन से बड़ा है तो इसका बेटा ग्राफ है दैट इज इस तरह से, ये जीरो और ये वन, ठीक है बेटा। और जब बेस जीरो वन के बीच है तो बेटे इसका ग्राफ कुछ ये x है, ये y है, ये ओरिजिन हो गया बेटे। उस केस में इसका जो ग्राफ आता है वो आपने कहा ये बेटे डिक्रीजिंग हो जाता है, यानी ये वन। देखो यहाँ बेटा टच नहीं कर रहा है, यानी एक्स एक्सिस ग्राफ टच नहीं कर रहा है, आई बात समझ में। और देखो y, y is equal to a raise to the power x का बेटा कोई भी पोर्शन बिलो एक्स एक्सिस नहीं है, यानी ये ग्राफ हमेशा क्या होता है पॉजिटिव, यानी a की power x is always positive. समझ गए बेटा, a raise the power x is always positive. यहाँ देखो जब a वन से बड़ा है, यानी बेटा इस फंक्शन का जो रेंज होगा वो जीरो टू इनफाइनाइट होगा, समझ गए। और डोमेन क्या होगा, minus infinity to plus infinity, यानी फंक्शन का बेटा डोमेन हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, समझ गए बेटे, ओके ठीक है ना। अब देखो बेटा समझो बात को। अब आपसे कहा जाए, जैसे बेटे हम आपसे कहें नोट, ये बेटा ग्राफ है a raise to the power x का, जब ए वन से बड़ा हो, ठीक है ना। और बेटा ये सेकंड केस है, ये लिखना भूल गए हम, जब ए लाई करेगा जीरो और वन के बीच, ठीक है ना। अब देखिए जैसे हम कहें बेटा हम दो फंक्शंस की बात करें, आपसे कहा जाए f x is equal to e raise the power x, तो ई की वैल्यू वन से बड़ी होती है, तो इसका ग्राफ क्या होगा, ये बेटा कुछ ऐसा हो गया, ये वन हो गया, ये जीरो हो गया, ये इन्फिनिटी है, ये माइनस इन्फिनिटी है। अच्छा, और अगर हम कहें कि f of x is equal to e raise the power minus x, यानी that is one upon e raise to the power x, तो बेटा उस केस में इसका जो ग्राफ होगा वो आपने कहा ऐसा नहीं, सॉरी चलो ये बेटा वन है, ऐसा ग्राफ हो गया, समझ गए। ये जीरो हो गया, ये बेटा एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, यहाँ एक्स एक्सिस, ये वाई, ठीक है ना। यानी ग्राफ है e raise the power x, ठीक है ना, और ई की पावर माइनस एक्स का, क्योंकि ई की पावर माइनस एक्स का मतलब one upon e raise to the power बेटे कहा जाए एक्स, ठीक है ना। अब देखिए हम आपसे कहें बेटा कुछ ऐसा, नोट करते चलो फटाफट। देखो मान लो बेटे कहा जाए y is equal to two की power x, y is equal to three की power x, y is equal to four की पावर x। दे बेटा जब x पॉजिटिव होगा तो थ्री की पावर x बड़ा होगा टू की पावर x से, और फोर की पावर x बड़ा होगा थ्री की पावर x से। और जब x निगेटिव होगा तो टू की पावर x क्या होगा, छोटा हो, बड़ा होगा थ्री की पावर x से। भाई one upon two, one upon three, two की पावर माइनस वन। यानी बेटे अगर हम इनके ग्राफ्स की बात करें तो देखो बेटा जीरो हो गया और ये मान लो यहाँ वन हो गया। चलो पहल, पहली बात बेटा ये है, देखिए हम आपसे कहें y is equal to two की पावर x। अब बेटा जो थ्री की पावर x है ना, जब x पॉजिटिव होगा तो थ्री की पावर x बड़ा होगा टू की पावर x, यानी ग्राफ एबव टू की पावर x होगा। और जब x निगेटिव होगा तो थ्री की पावर x छोटा होगा टू की पावर x से, तो ग्राफ क्या होगा, बिलो टू की पावर x होगा। यानी बेटा अगर हम ग्राफ हम बात करें थ्री की पावर एक्स के ग्राफ की, तो बेटा ये देखो आप ध्यान देना, यहाँ नीचे रहेगा, यहाँ बेटे ऊपर बढ़ जाएगा, ये y is equal to three की पावर x है, समझ गए बेटा। और अगर हम बात करें बेटा four raise to the power x की, तो आपने कहा अब बेटे इधर और नीचे होगा, ये ध्यान देना आप, और इधर क्या होगा, बड़ा हो जाएगा, यानी ये है y is equal to four raise to the power x। देखो बेटा समझ गया, ये है y is equal to four raise to the power x, समझ गए बेटे। अब आप जनरलाइज करना, ठीक है ना, कैसे कब कौन सी वैल्यू छोटी है, कौन सी वैल्यू नेगेटिव बड़ी है। जो बड़ा होगा उसका ग्राफ एबव होगा, जो छोटा होगा ग्राफ उसका नीचे होगा, ठीक है। चलो बेटे जल्दी करो बेटे फटाफट, एक और क्वेश्चन देखो, राइट डाउन, ठीक है, लिखें हम आगे बढ़ें। देखो बेटा क्वेश्चन है बेटा, find domain of the function. देखो बेटा f x is equal to under root, आपसे कहा जाए अंडर द रूट फोर की पावर एक्स माइनस फाइव की पावर एक्स, ठीक है ना। अब बेटा इसको अगर डिफाइन होना है तो आप क्या कहोगे, फोर की पावर एक्स माइनस फाइव की power x is greater or equal to zero, यानी बेटा four raise the power x बड़ा होना चाहिए फाइव की पावर एक्स से। ऐसा कब होगा, जब एक्स नेगेटिव होगा, यानी बेटा आप कहोगे x belongs to minus infinity to zero. बोलो बेटा x belongs to minus infinity to zero, ठीक है, ओके, ठीक है बेटा। चलो अब देखो आपसे कहा जाए बेटा एक होमवर्क, ठीक है ना, राइट डाउन, गृह कार्य, ठीक है ना, क्या है गृह कार्य में question, find the domain, domain of the function f x is equal to, बेटे कहा जाए under root sine of under root sine of e raise the power x, ठीक है। इसका आंसर निकालना और फिर बेटा आप हमें इसको मैसेज करना, ठीक है ना। बाकी डाउट जिस दिन वीडियो देखोगे उसके अ-, अगले लाइव क्लास में, ठीक है ना। ओके, तो बेटा देखा जाए ये सारी बातें हमने 11th में पढ़ाया था आपको, मैं बार बार कह रहा हूँ, ठीक है ना, और ज़्यादा डिटेल में पढ़ाया था। यहाँ तो आपको केवल मैंने समझाया है, क्योंकि बेटा आगे इस पे सवाल बहुत सारे आएंगे, तो अगर बेसिक आपके पास होगा तो आगे प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। ओके, ठीक है, चलो तो आज की नमस्ते करते हैं बेटा, अगली क्लास में फिर होगी मुलाकात।